आम बजट एक बार फिर मध्यम वर्गीय लोगों के लिए निराशा लेकर आया है। मोदी सरकार ने अपने दूसरे कार्यकाल के पहले आम बजट में मध्यम वर्ग को आयकर में बिल्कुल भी राहत नहीं दी है। सरकार ने मध्यम वर्ग को धन्यवाद देते हुए अपना खजाना भरने के लिए करोड़पति पर टैक्स का बोझ बढ़ा दिया है। अब 2 करोड़ रुपए से अधिक साल भर की आय वाले व्यक्तियों पर सरचार्ज टैक्स लगाया जाएगा। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने आम बजट में ये कहा कि जिसकी सालाना आय 5 लाख से कम है उन पर टैक्स थोड़ा कम करने के उपाय पहले ही किए जा चुके हैं और 5 लाख रुपए तक की सालाना आय वालों को आयकर भुगतान करने की जरूरत ही नहीं है। उन्होंने राष्ट्र निर्माण में करदाताओं के योगदान के लिए भी धन्यवाद दिया। मंत्री ने कहा कि जिनकी आय अधिक है उन्हें राष्ट्र निर्माण में अधिक योगदान देने की आवश्यकता है, इसलिए जिन व्यक्तियों की आय 2 करोड़ से 5 करोड़ तक और 5 करोड़ रुपए से अधिक है उन पर सरचार्ज बढ़ाने का प्रस्ताव किया गया है। वित्त मंत्री ने इस घोषणा के बाद 2 करोड़ से 5 करोड़ रुपए तक की सालाना आय वालों में से 2 करोड़ की आय वाले व्यक्तियों पर सरचार्ज बढ़ाकर 25% और 5 करोड़ की आय वाले व्यक्तियों पर सरचार्ज 37% कर दिया गया है। वित्त मंत्री ने कहा कि इस कदम से 2 करोड़ रुपए से लेकर 5 करोड़ रुपए तक की सालाना आय वाले व्यक्तियों के लिए टैक्स की प्रभावी दर 3% तथा 5 करोड़ रुपए से अधिक की सालाना आय वाले व्यक्तियों के लिए टैक्स की प्रभावी दर 7% बढ़ जाएगी। हालांकि मोदी सरकार ने 2.5 लाख रुपए से 5 लाख तक के स्लैब पर आयकर की दर 10% से घटाकर 5% कर दी थी और करदाताओं को छूट दी गई थी। इसी तरह लोकसभा चुनाव के पहले मध्यम वर्ग को रिझाने के लिए सरकार ने अंतरिम बजट में उनके व्यक्तिगत करदाताओं को राहत दी थी जिनकी सालाना कर 5 लाख से कम थी और ऐसे करदाताओं को टैक्स में छूट के रूप में राहत दी गई थी। लेकिन एक बार फिर मोदी सरकार के बजट में मध्यम वर्गियों के हाथ कुछ नहीं आया है सिवाय निराशा के।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.